हलो फ्रेंट्स वेलकम तो तुरुपती इंडियन स्पाइस और डों फोर्केट टो लाइक अन सस्क्राइब मै वीडियो तो चलिए आज हम अपनी रेस्पी स्टार्ट करते हैं यह मूंग दाल और मेथी की सबजी है एक तरीके से सूखी सबजी है तो इसमें हमें जादा कुछ इंडियन नहीं लगने वाला तो चलिए हम सब से पहले अपनी कड़ाई को गरम कर लेते हैं अब इसमें आप देख सकते हैं मैंने 5 टीस्पून मूग दाल जो है वो भिगो के साफ करके रख लिया है इसे जादा देर तक भिगोना नहीं है आप देख सकते हैं एक थाली में म तेल अब हम तेल गरम कर लेते हैं और नमक इतनी ही इंग्रिडेंट हमें लगने वाले हैं तो तेल अच्छे से गरम होने के बाद हम 1 टीस्पून जीरा डालेंगे उसे अच्छी तरीके से क्राकल होने दे फिर हमने जो लसून और मिर्ची कट करके रखे या फिर आप उसको पेस्ट बना ले मैंने यहाँ पे कुटा है तो इसे हम डालेंगे यह टूट इस्पून है टोटली इसा हम अच्छी तरीके से फ्राइ होने देंगे अगर गच्छा पन रह जाएगा तो भी हमारे सब्सक् क्योंकि उसके वज़े से भी टेस्ट खराब हो जाएगा अब इसे अच्छी तरीके से सब तरफ से घुमा लीजिए यह ज़रा जब पिंकिश दिखने लगे तो इसमें हम डाल डाल देंगे हमने जिसे दोके रखा हुआ है इसे आप अच्छी तरीके से सचाला लीजिए हम इसे थोड़े देर ऐसे ही भूनेंगे तेल में और फिर उसके बाद हम इसमें पाने डाल के इसे पकनी के लिए रखेंगे अब आप देख सकते हैं कि 1-2 मिनिट भूनने के बाद यह पूरी अच्छी तरीके से भून चुका है अब इसमें हम पाने डाल के इसे पकनी के लिए छोड़ देंगे अब आप देख सकते हैं मैंने एक कटोरी पानी लिया है अब इसे मैं थोड़ा सा कुख होने दूंगी कुख होने के बाद जब हमारी डाल थोड़ी पक जाएगी तो मैं इसमें फिर मेथी आड़ करूँगे अब इसे हमें ढ़क के पकाना होगा ताकि हमारी डाल जो है वो पक जाए टाइम टू टाइम इसे निकाल के चेक करें ऐसा ना हो कि नीचे का पानी पूरी तरीके से सुख जाए और आपकी डाल जल जाए और हो सके तो इसे स्लो फ्लेम में ही पकाईए क्योंकि स्लो फ्लेम में डाल अच्छी तरीके से कुक हो जाएगी हमें इसे जादा ओवर कुक नहीं करना है हमें इसे आदा ही कुक करना है और फिर हम उसके साथ उसे मेथी को डालेंगे तो यह पूरी तरीके से कुक नहीं है यह आधी ही कुक है, आप देख सकते हैं, मैं प्रिस्ट कर रही हूं उसे, अब यह हो जाने के बाद, आप हमें इसमें मेथी आड़ करनी है, यह बहुत सिंपल और बहुत इजी रेसिपी है, आप इसे कुछ ही मिन्टों में बना सकते हैं, 5-10 में यह कंप्लीट भी हो जाती है, और वो उतनी टेस्टी भी होती है, सिर्फ यहाँ पे चिली और गार्लिका ही इस्तमाल किया है, हमने बहुत जादा मसाले, यह हमने किसी और चीजों का इस्तमाल नहीं किया है यहाँ पे, तो आप एक सिंपल रेसिपी, सिंपल वे में बन की स्वाद अनुसार, यहाँ पे मैंने हाफ टीस्पून ही सॉल्ट टिया है, अब अपने स्वाद के अनुसार अड़ कीजिए, अब नमक डालने के बाद मेधी से पानी चुटता है, जिसकी वज़े से आपको पानी डाल के कुक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, और हमा हमारे जो डाल है वो भी फुल कुक्ट हो जाएगी, तो इस वज़े से ही मैंने आपको कहा था कि आप उसे हाफ कुक ही करें, अब मैं इसे स्लो गैस में अच्छे इसे पक नहीं दूगी, कंटिनियस्ली हमें एक दो मिनिट के बाद इसे चेक करना है, कि जब तक हमारा दाल और मेथी अच्छी तरीके से पक नहीं जाते हैं, मैं इसे बार-बार चेक करने के बाद डग के पकाऊंगी, ताकि ये पूरी तरीके से पक जाए, और पूरी तरीके से पानी जो है उसके पूरी तरीके से सुख जाए, उससे उसका फ्लेवर और भी बढ़ जाएगा, ये हर एक दो मिनिट के बाद आपको करना है, ताकि आपकी जो रेसिपी है वो जलेना, अब आप देख सकते हैं, इसका पानी धीरे धीरे पूरी तरीके से सुख राए है, अब हम इसे ऐसे ही चलाते हुए, और थोड़े देर के लिए कुखोने देंगे, इसका पानी है पूरी तरीके से सुख चुका है, और ये पूरी तरीके से पक भी चुका है, हमारी जो मूग दाल है, वो पूरी तरीके से सुख चुकी है, अब हम इसे सर्विंग बाउल में निकाल लेंगे, आप देख सकते हैं, मेरा जो मूग दाल है, वो भी ओवर कुक नहीं है, और कितना अच्छा लग रहा है, सो ट्राइट,